नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Shan fashion Designer में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही सुंदर स्लीव Design बनाकर दिखाएंगे। ये Design बहुत ही आसान होगा और बनने के बाद काफ़ी सुंदर होगा। तो दोस्तों हमारी वीडियो को सिर्फ एक बार देखने के बाद आप इस Design को काफ़ी आसानी से बना पाओगे। तो दोस्तों Design बनाने के लिए हमने ये अपनी स्लीव की नॉर्मली कटिंग कर रखी है और एक ये मोटी डोरी पलट रखी है। प्रेस से हमने इसे अच्छी तरीके से बैठा रखा है। आप चाहे तो अंदर की साइड कपड़ा करने के बाद दोनों तरफ सिलाई लगाकर भी इसे बना सकते हो। तो दोस्तों हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमें एक बुकरम के पीस की ज़रूरत होगी। इसका साइज़ हम आपको बता देते हैं। इसकी लंबाई हमने ले रखी है बारह इंच और चौड़ाई ये हमारी है साढ़े पाँच इंच। इसे हम ऐसे बीच से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से हम दो इंच का ऐसे निशान लगाएंगे और इसके नीचे हम दस इंच का निशान लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, दस इंच का निशान लगा देने के बाद अब हम इन दोनों निशानों को आपस में ऐसे मिला लेंगे। हमने दोनों निशानों को आपस में मिला लिया है और अब हमें इसके बाहर आधा इंच की दूरी पर ऐसे एक निशान और उठा लेना है बराबर। और अब हम इसे दोनों निशानों को ऐसे मिला लेंगे। अब हमें सबसे पहले बीच का जो हमारा पैटर्न है वो निकाल देना है और उसके बाद हमें बाहर की साइड से आधा इंच की दूरी पर कटिंग कर देनी है। हमने अपने बुकरम के पैटर्न को कपड़े पर रख लिया है। अब हम इसे कपड़े पर अटैच करेंगे। तो दोस्तों अगर आपकी बुकरम चिपकने वाली है तो आप इसे प्रेस से चिपका सकते हो, नहीं तो आप इसे कच्चा लगाकर भी चिपका सकते हो। तो चलिए दोस्तों, तो ये देखिए दोस्तों, हमने अपने पैटर्न को कच्चा लगाकर अटैच कर दिया है। इसके बाद हम इसके दोनों साइड से आधा इंच की दूरी पर कपड़े की कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद अब हम जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है बाहर की साइड से अंदर की साइड मोड़कर सिलाई लगा देंगे। कपड़े को फोल्ड कर देने के बाद हमने एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर दी है और बीच सेंटर में एक कट लगा लिया है। अब हम इसे अपनी स्लीव में अटैच करेंगे। ये हमारी स्लीव है, इसमें भी हम ऐसे सेंटर में कट लगा लेंगे और इसे ऐसे सीधी साइड से रखकर अपने पैटर्न को इसके ऊपर रख लेंगे कट से कट मिलाकर। और नीचे भी हमें सेंटर मिला लेना है। उसके बाद हमें बीच में एक कच्चा लगा देना है जिससे हमारा पैटर्न इधर उधर नहीं लेगा।
कच्चा लगा देने के बाद अब हम बुकरम के बराबर बराबर सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हम बीच में ऐसे कटिंग कर देंगे, क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़कर। ये हमने क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़कर पैटर्न के अंदर की कटिंग कर दी है और ऐसे नोक में इसकी ऐसे बराबर कट लगा दिया है। और कट लगा देने के बाद हम अपने पैटर्न को ऐसे अंदर की साइड ऐसे मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद एक पैर की सिलाई लगा देंगे। एक पैर की सिलाई लगा देने के बाद इसके नीचे हम एक पेपर लगाएंगे। ऐसे हमने एक पेपर रख लिया है और उसके बाद हमें ऐसे निशान उठा लेना है। इस पर हम आपको Design बनाकर दिखाएंगे और Design बनने के बाद ये हमें पेपर निकाल लेना है। ये दोनों साइड के निशान लगा देने के बाद एक निशान हम ऐसे सेंटर में लगाएंगे। अब हमें इसके दोनों तरफ पट्टी लगा देनी है। ये हमारी पट्टी है और इसकी ऐसे इतनी दूरी से बराबर कटिंग कर लेंगे और हमें पट्टी इस प्रकार से लगानी है, आधी पट्टी इधर से और आधी पट्टी इधर से। ये पट्टी हमारी दोनों साइड की जो हमारा बीच का सेंटर है इससे मिलती हुई नीचे तक आ जानी चाहिए। और ऐसे हम पट्टी की कटिंग कर लेंगे और पट्टी को ऐसे रख लेंगे, ऐसे सेंटर में इसकी नोक आ जानी चाहिए और इसकी जो दूरी है हमारी एक इंच की होनी चाहिए अंदर की दूरी। और इस पर ऐसे सिलाई लगा देंगे। फिर हमें दूसरी पट्टी निकाल लेनी है और इसी प्रकार से हमें दूसरी पट्टी भी लगा देनी है। ये जो हमारी नीचे की साइड है पट्टी से पट्टी मिला लेंगे और फिर हम एक इंच की दूरी पर ऐसे पट्टी को रखने के बाद सिलाई लगा देंगे और इसी प्रकार से हमें सभी पट्टी लगा देनी है।
हमने एक साइड पट्टी लगा ली है और इसी प्रकार से हम दूसरी साइड भी पट्टी लगा लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने दोनों साइड पट्टी लगा दी है और इसके बाद हम एक पट्टी अपनी ऐसे नोक में नीचे की साइड लगा देंगे। इससे हमारा ये जो खुला भाग है ये सारा बंद हो जाएगा। अब हम निशान से एक इंच की दूरी पर अपने पैटर्न की कटिंग कर देंगे। इसके बाद हम अपने पैटर्न को ऐसे अपनी स्लीव के अंदर रखकर निशान के ऊपर हमें अपना ऐसे सिलाई रख लेनी है और इसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। पैटर्न पर सिलाई लगा देने के बाद अब हम अपनी स्लीव के जो नीचे का भाग है मोरी का, उसे ऐसे अंदर की साइड मोड़कर सिलाई लगा देंगे। अब हम अपनी ये दो पट्टी उठाएंगे मैचिंग कलर की, एक ऐसे आगे और एक उसके पीछे। जितनी चौड़ी हमारी पट्टी है उतनी ही दूरी पर हमें दोनों को ऐसे अटैच कर देना है। और पट्टी के दोनों तरफ सिलाई लगा देनी है। पट्टी पर दोनों तरफ सिलाई लगा देने के बाद अब हम अपनी दूसरी पट्टी रखेंगे। हमारी पट्टी की जो गैपिंग होगी वो पट्टी के बराबर होगी। हमने नीचे की साइड दो पट्टी लगा दी है। इसके बाद हम इसमें ऐसे दोनों पट्टी के बीच में बटन लगा देंगे।
आप चाहे तो इसके बीच में यहाँ पर मोहरी के नीचे ऐसे मोती भी लगा सकते हो। ये बटन हमें सुई और धागे की सहायता से लगा देने हैं और मोती भी इसी प्रकार से लगा देने हैं। और इसके बाद हम अपनी स्लीव को ऐसे मोड़कर उल्टा बीच में अपनी मोहरी के हिसाब से सिलाई लगा देंगे और हमारी स्लीव जो है रेडी हो जाएगी। और इसके बाद आप इसे अपने ब्लाउज़ में, सूट में, कुर्ती में कहीं पर भी अटैच कर सकते हो। और इसके बाद भी अगर आपको हमारे इस डिज़ाइन में बनाने में कोई भी परेशानी है तो आप हमें नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज ज़रूर करें। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों जल्द ही मिलते हैं नई वीडियो के साथ।